Bollywood bulletin. बाघिन में डबल शेड्स किरदार निभाते नजर आएंगे अभिनेता रोमांच मेहता। आगामी शो बाघिन में भूमिका निभाने वाले अभिनेता रोमांच मेहता ने अपने किरदार के बारे में खुलकर बात की। उन्होंने कहा कि शो में उनका रोल भावनात्मक रूप से प्रेरित है, जिसे बहुत ही खूबसूरती के साथ दिखाया गया है। कुल्फी कुमार बाजेवाला और कभी कभी इत्तेफाक से जैसे शो में अपनी भूमिकाओं के लिए मशहूर रोमांच बाघिन में शेखर का किरदार निभा रहे हैं। शो को लेकर रोमांच ने बताया, मैं शो में शेखर का किरदार निभा रहा हूं, जो तीन भाइयों में से एक है। मैं बहुत ज्यादा चयनात्मक नहीं हूं। शेखर में वह सब कुछ है जो एक किरदार में होना चाहिए। उसके पास अच्छा और बुरा दोनों ही तरह के शेड्स हैं। वह ऐसा व्यक्ति है जिसे आप कुछ बिंदुओं पर पसंद करेंगे और कुछ जगह उससे नफरत भी करेंगे। वह आपको खुशी देने के साथ रुलाएगा भी, और यह उसका एक्स फैक्टर है। देवों के देव महादेव फेम अभिनेता ने आगे कहा, वह भावनात्मक रूप से प्रेरित है और स्थितियों पर उसकी प्रतिक्रिया कुछ ऐसी है जिससे दर्शक जुड़ाव महसूस करेंगे। अनुराग कश्यप ने देवडी में मुझे चुन्नीलाल का रोल देने का अपना वादा निभाया। Dibyendu Bhattacharya. Black Friday, Maqbool, B A Pass, Lootera जैसी फिल्मों में अपने काम से पहचान बनाने वाले अभिनेता दिव्येंदु भट्टाचार्य ने अपनी प्रतिष्ठित फिल्म देवडी के पंद्रह साल पूरे होने पर कुछ पुरानी यादें शेयर की। पुरानी यादों के रास्ते पर चलते हुए दिव्येंदु ने शेयर किया, जब अनुराग देवडी बना रहे थे तो मैंने चुन्नीलाल का किरदार निभाने की इच्छा व्यक्त की थी। मैं हमेशा उनके साथ काम करने के लिए बहुत उत्सुक रहा हूँ। उस समय अनुराग की ब्लैक फ्राइडे फिल्म का भविष्य अंधकार में था। अनुराग ने मुझसे कहा कि अगर ब्लैक फ्राइडे रिलीज नहीं हुई तो उन्हें चुन्नीलाल का किरदार निभाने के लिए किसी मशहूर अभिनेता को लेना पड़ सकता है और अगर फिल्म रिलीज हुई तो वह मुझे कास्ट करेंगे। उन्होंने आगे बताया कि तीन साल के लंबे इंतजार के बाद ब्लैक फ्राइडे न केवल रिलीज हुई बल्कि अच्छा प्रदर्शन भी किया। आदिवी शेषस्टारर गुड़ाचारी दो फीट में नजर आएंगे इमरान हाशमी। टाइगर तीन फीट में एक खतरनाक भूमिका निभाने वाले अभिनेता इमरान हाशमी आगामी जासूसी एक्शन थ्रिलर गुड़ाचारी दो फीट में नजर आएंगे। सूत्रों के मुताबिक ऐसा कहा जा रहा है कि Emraan Hashmi pan India film में आदिवी शेष के साथ स्क्रीन स्पेस साझा करेंगे। इमरान को समानांतर लीड के रूप में देखा जाएगा। चर्चा है कि वह इसमें नकारात्मक भूमिका नहीं निभा रहे हैं।
फिल्म के निर्माता इस सहयोग को लेकर बेहद आशावादी हैं। उन्हें लगता है कि इससे फिल्म में एक राष्ट्रव्यापी अपील जुड़ जाएगी। आदिवी ने इस फिल्म के प्रीक्वल गुडाचारी में अभिनय किया। यह फिल्म ब्लॉकबस्टर बनकर उभरी थी। अब जैसे जैसे सीक्वल सामने आ रहा है, एक प्रमुख बॉलीवुड अभिनेता और एक साउथ स्टार का सहयोग इसमें एक रोमांचक आयाम जोड़ता नजर आ रहा है। सीक्वल का लक्ष्य पहले भाग की सफलता को आगे बढ़ाना और गुडाचारी फ्रेंचाइजी को नई ऊंचाइयों पर ले जाना है। आध्यात्मिक एकांतवास को लेकर बोली शुभांगी अत्रे, यहाँ की सकारात्मक ऊर्जा ने मेरी आत्मा पर एक स्थायी प्रभाव छोड़ा। एक्ट्रेस शुभांगी आत्रे हाल ही में आध्यात्मिक खोज और आत्मखोज के लिए कोयम्बटूर में शांतिपूर्ण योग और आध्यात्मिक आश्रम गई। शुभांगी आत्रे को लोकप्रिय शो भाबीजी घर पर है में अंगूरी भाभी के किरदार से जाना जाता है। अपने आध्यात्मिक एकांतवास के बारे में बात साझा करते हुए शुभांगी आत्रे ने कहा, बाहरी इलाके में जाकर योग केंद्र में एक दिन बिताने से अनोखी शांति मिली। आश्रम एक शांत विश्राम स्थल के रूप में काम करता है, जिससे मुझे ध्यान करने, योग का अभ्यास करने और ध्यानलिंग के हरे भरे वातावरण के बीच घूमने का मौका मिला। शाम को आनंदमय सभाएं होती है, जहां समान विचारधारा वाले लोगों का समूह मेडिटेशन, जप और चर्चाओं के लिए एकत्र होता है। कस्तूरी एक्ट्रेस ने कहा, इससे शरीर और आत्मा को कुशलतापूर्वक पोषण देने, सामंजस्यपूर्ण संतुलन को बढ़ावा देने में सहायता मिली है। आध्यात्मिक माहौल और सकारात्मक ऊर्जा ने मेरी आत्मा पर एक स्थायी प्रभाव छोड़ा। बी एन टी की खास पेशकश।